इस साल के अंत में 5 राज्यों में विधानसभा के चुनाव होने हैं। पांचों राज्यों में चुनाव की तारीखों का ऐलान 7 या 8 अक्टूबर को हो सकता है। ऐसे में राजनीतिक पार्टियों की ओर से चुनावी तैयारियां काफी तेज हो गई हैं। इसी कड़ी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी अपने चुनावी कार्यक्रमों का आगाज कर दिया है। शनिवार को प्रधानमंत्री ने छत्तीसगढ़ के बिलासपुर में बीजेपी की परिवर्तन महासंकल्प रैली को संबोधित किया। उन्होंने हर गरीब को पक्का घर देने का वादा किया। साथ ही ये दावा किया कि राज्य की कांग्रेस सरकार के कारण केंद्र से मिलने वाली योजनाओं का फायदा जनता तक नहीं पहुंच पाता।
भारत सरकार ने अपनी जिम्मेदारी निभाते हुए, हम कभी ये नहीं कहते हम उपकार करते हैं, chhattisgarh में हजारों करोड़ रुपए के इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट हमने मंजूर किए, पैसे भेजे। कांग्रेस सरकार की वजह से या तो वो रुके हुए हैं या फिर बहुत देरी से चल रहे हैं।
2 अक्टूबर से प्रधानमंत्री के चुनावी दौरों में और तेजी आएगी। इस दौरान वो 4 राज्यों का चुनावी दौरा करेंगे। सबसे पहले प्रधानमंत्री मोदी Rajasthan और Madhya Pradesh जाएंगे। उसके बाद chhattisgarh और Telangana में उनके कार्यक्रम होंगे। 2 अक्टूबर यानी महात्मा गांधी और लाल बहादुर शास्त्री की जन्म जयंती के दिन प्रधानमंत्री मोदी Rajasthan और Madhya Pradesh का दौरा करेंगे। प्रधानमंत्री Rajasthan के चित्तौड़गढ़ में कई विकास परियोजनाओं का शिलान्यास करेंगे। इसके बाद चित्तौड़गढ़ में ही प्रधानमंत्री की एक जनसभा भी होगी। इसी दिन प्रधानमंत्री मोदी Madhya Pradesh के ग्वालियर पहुंचेंगे और तमाम विकास योजनाओं की शुरुआत करेंगे। साथ ही वो एक जनसभा को भी संबोधित करेंगे। इसके अगले दिन यानी 3 अक्टूबर को मोदी chhattisgarh और Telangana का दौरा करेंगे। chhattisgarh में सुबह 11 बजे जगदलपुर के लालबाग में एक कार्यक्रम में शिरकत करेंगे। इसके बाद जगदलपुर में ही एक जनसभा को संबोधित भी करेंगे। chhattisgarh के बाद 3 अक्टूबर को ही प्रधानमंत्री Telangana के निजामाबाद में अलग अलग विकास परियोजनाओं का उद्घाटन करेंगे। इसके बाद निजामाबाद में ही प्रधानमंत्री की जनसभा भी होगी। इसके बाद 5 अक्टूबर को मोदी एक बार फिर Rajasthan और Madhya Pradesh के दौरे पर होंगे। पीएम सुबह जोधपुर के पोलो ग्राउंड में एक कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे और दोपहर बाद एक जनसभा को संबोधित करेंगे। इसी दिन शाम तक प्रधानमंत्री Madhya Pradesh के जबलपुर पहुंचेंगे। यहां गैरिसन ग्राउंड में कई विकास परियोजनाओं का शिलान्यास करेंगे। साथ ही एक जनसभा को भी संबोधित करेंगे।
प्रधानमंत्री मोदी और बीजेपी का सबसे ज्यादा फोकस Rajasthan और Madhya Pradesh के चुनावी रण पर है। चुनाव करीब आने के साथ ही प्रधानमंत्री के चुनावी दौरे भी बढ़ रहे हैं। अकेले सितंबर में ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के Madhya Pradesh में 7 दौरे हो चुके हैं। दरअसल आगामी विधानसभा चुनाव कांग्रेस और बीजेपी दोनों के लिए नाक का सवाल बने हुए हैं। दोनों पार्टियों की कोशिश है कि 5 राज्यों में होने वाले ये विधानसभा चुनाव जीतकर अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव के लिए मजबूत दावेदारी पेश की जाए। Chunav Aaj Tak।